प्यास इन दिनों आम आदमी को महगाई के आसू रूला रहा है दरसल गुजरात के बाजार में प्यास के जो दाम है वो फिलहाल 80 रूपे को छू रहे हैं पिछले दो दिन के अंदर प्यास के जो दाम है वो करीब 20 रूपे तक प्रती किलो बढ़े है यहाँ पर जो प्रोडक्शन है कहा जा रहा है कि जो प्रोडक्शन है उसमें काफी कटोती हुई है क्योंकि महराष्ट में काफी जादा बारिश होने की वज़े से जो नई प्यास की फसल आनी चाहिए थी वो फसल नहीं आपाईए हमारे साथ यहाँ पर प्यास बेशने वाले यह बताएए दाम कितने बढ़ गए पिछले दो दिनों और खास वज़े क्या बता रहे है खास बज़े के पाक जड़ा बिगड़ गया इसके लिए आने के लिए बंदे नहीं फसल आती है वो नहीं आ रही है जिसकी वज़े से जो प्यास है उसके दाम काफी बढ़ गए है करीब 20 रुपे महेंगे प्यास एहमदबाद के रिटेल मार्केट में बिक रहे है तो वही अगर हम हरी सबजियों की बात कते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हरी नोती आई है इस तरीके का जो यहाँ के लोकल व्यापारी है उनका कहना है क्योंकि पहले जहां अगर पत्ता गोबी की बात करें तो पत्ता गोबी पहले जहां 80 रुपे किलो बिकता था तो वही अब 60 रुपे किलो बिक रहा है लेकिन प्यास लोगों को महंगाई के आसू प्रूला रहा है और प्यास के दाम में करीब पिछले दो दिनों के अंदर 20 रुपे की बढ़ोती हुई है कामेरामेन साजी दालम के साथ गोपी घंगर एमदाबाद आज तक